हाई फ्रेंज मोना की रसोई में आप सभी का स्वागत है ये मसाला एक दो नहीं पूरे पचास सब्जी का ग्रेवी बना के तयार करने वाला है एक बार बना लीजिए महीनों इस्टोर करके रखिया बहुत टेस्टी बनता है तो चलिए दिखाती हूं क्या क्या मैं मसाला डाल यह 20 ग्राम सा जीरा है यह 20 ग्राम जीरा है यह बड़ी लाइची है 20 ग्राम यह 20 ग्राम जावीत्री है यह 20 ग्राम लॉंग है यह 20 ग्राम गोल मरीच इसको बोलते हैं ब्लैक पेपर है और तेज पत्ता है आई यह दो हरे है इसको हरे बोलते हैं इसको हम कूट लेंगे ऐसे ही बनाए बहुत टेस्टी आपका सब्जी बनेगा सबको हम एक जगा डाल लोंगी छोटा-छोटा टुकरा करके अगर मेरी रेश्पी पसंद आए तो मेरे चाइनल को जरूर सब्सक्राइब करें लाइक करें या कमेंट वे लीखें कि कैसी रेश्पी है सबको हम डालके इसको हम दो से तीन बार अच्छे से पीच लेंगे मिक्सर ग्राइंडर में यह पौडर हॉम में हो जाएगा इसको इजार में रख दे महीनों के लिए चुट्टी हो जाता है और कोई भी मसाली की जरूरत नहीं परेगी आपको यह डाल दीजिए सभी सबज कि एकदम मस्त बन के तयार होगा इसको हम अच्छे से कूट लेंगे हरे को ताकि पिचने में आसानी से पिच जाए सभी को हम पीच रही हो इसको पीच के हम दिखाओंगी आप लोगों को कि कितना बढ़िया पाउडर बन किया है इतनी अच्छी खुसबू आती है कि क्या बताएं सब्जी जिब बनाएंगे तक हैर पूरा महक उठता है मैं तो बनाती हूं तो सब पूछने लगते हैं कौन सा मसाला आप डालती है यही मसाला है जो कि मैं डालती हूं अपनी सब्जी में यह देखिए इसको एक बरतन में निकालके और एक जाड में मैं कर लोंगे दिखा रहे हैं देखिए कितना पर अफेक्ट बन के तयार है कोई वे सब्जी में सब्जी के मुताबिक बड़ा ज्यादा सब्जी है तो चम्मच कम सब्जी है तो एक चम्मच डालिए लहसुन अद्रक का पेश डाल दीजिए प्याज डाल दीजिए सब्जी बन के तयार है मसाला बस यही डालिए चिकन मटन नौन पर कुछ भी आप बना सकते हैं अब इसको हम एक जगह स्टोर करके खास करके कोई भी चीज मसाला असला सीशे के जाड में रखिये तो ज्यादा वेटर होता है ऐसे आप प्लास्टिक में भी रख सकते हैं ऐसे ही में मसाला बना की स्टोर करके रख लेती हूं एक दिन बना लो और महीना दिन छुट्टे हो जाता है ऐसे ही आप लो भी बनाईए इंज्वाइ करिए था इनक्यू सो मच